अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो ये है गोल्ड का चार्ट, सॉरी <laughs> ये है गोल्ड का चार्ट। बैंक ऑफ जापान की मॉनेटरी पॉलिसी थी आज। Thankfully they have not raised interest rate. Market को ऐसा लग रहा था कि हो सकता है कि जापान अपना जो है इंटरेस्ट रेट बढ़ाना शुरू कर दे बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन, बट ऐसा नहीं हुआ है और जापान ने इंटरेस्ट रेट नहीं बढ़ाया। एक रिकवरी देखने को मिली गोल्ड के अंदर, तेईस सौ पच्चीस सौ सत्तर तक गोल्ड चला गया था, उसके बाद एक अच्छी रिकवरी पच्चीस सौ बयानवे देखने को मिली। कल गोल्ड बाई था हमारा, कल गोल्ड हमने बाइंग कर लिया था पच्चीस सौ पचहत्तर के आसपास। Even though our target was twenty five eighty six, but हमने पहले ही बुक कर लिया था ट्वेंटी फाइव एट्टी थ्री पे। पहले प्रॉफिट बुक करने का रीज़न ये था कि कल ब्रिटेन की मॉनेटरी पॉलिसी थी। इवन दो एक्सपेक्टेशन तो यही था कि कोई रेट में चेंज नहीं होगा, बट मॉनेटरी पॉलिसी को हमेशा अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए, इसलिए हमने अपना पहले ही प्रॉफिट बुक करके निकल गए थे। paid सिग्नल्स की जानकारी, कमेंट्री की जानकारी मेरी टीम से ले सकते हैं आप, मैंने नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। कमेंट्री में जो है gold, silver, dollar index, natural gas के लेवल्स आते हैं, कमेंट्री और एमसीएक्स के लेवल्स आते हैं। कमेंट्री प्लस में ये सब तो आता ही है, उसके साथ फॉरेक्स और नैस्डैक डाउ जोन्स के लेवल्स भी आते हैं। सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन में है, टीम के हेल्पलाइन नंबर पे ले सकते हैं, व्हाट्सएप नंबर है। तो अभी पच्चीस सौ बयानवे डॉलर के आसपास चल रहा है। कल मैंने एक मैसेज कह सकते हैं Twitter पे, अपने Youtube के चैनल पे डाला था कि I am ex I don't think कि छब्बीस सौ वापस से टेस्ट करना चाहिए। उस टाइम पच्चीस सौ बयासी चल रहा था, उसके बाद पच्चीस सौ सत्तर तक तो आया, बट वापस से पच्चीस सौ बयानवे गोल्ड चला गया है। I think I will need to reverse my words. मुझे ऐसा लग रहा है कि एक बार और हाइज हमें देखने को मिल सकते हैं। ये जो हाई है छब्बीस सौ का, I will not be surprise कि वापस से एक बार टेस्ट कर दे, बिकॉज गोल्ड ने एक रिकवरी बहुत फास्ट दी है। ये उसके छब्बीस सौ डॉलर के बाद गोल्ड नीचे तो चला गया था पच्चीस सौ इक्यावन तक, फिर वापस से पच्चीस सौ पचानवे गया, फिर वापस से पच्चीस सौ सत्तर, अब वापस से एक बार पच्चीस सौ बयानवे आ रहा है। अब लेट्स सी कि क्या होता है। अगर वापस से छब्बीस सौ डॉलर जाता है, कल अगर जाता तो I would have been surprised, but अगर आज जाएगा तो I will not be surprise. Now I am prepare के एक बार छब्बीस सौ या फिर छब्बीस सौ दस डॉलर की जोन टेस्ट कर सकता है। जहाँ तक इसको सत्ताईस सौ अट्ठाईस सौ डॉलर के जो मैंने अभी टारगेट मार्केट में र्यूमर सुने हैं, उस जैसा कोई रीज़न अभी दिख नहीं रहा है, अनटिल अनलेस के मिडिल ईस्ट में वापस से कुछ ना कुछ पंगे शुरू हो जाएं।
लिमिटेड अपसाइड लग रही है अनटिल अनलेस हमें वापस से कुछ एक न्यूज़ आ जाए इकोनॉमी की या फिर मिडिल ईस्ट से कोई न्यूज़ आ जाए। इंटरेस्ट रेट का जो भी हैंगओवर था, at least for one month we should not be worried about that. बाकी कुछ भी डेटा रहेगा या कुछ भी सिग्निफिकेंट रहेगा तो मैं आपको अपने Whatsapp channel और Telegram channel पे बताता ही रहूँगा। तो मेक श्योर सारी जगह आपने मुझे फॉलो करके रखा है, सारी जानकारी डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रखी है। अभी फ़िलहाल 2592 के आसपास जो है गोल्ड प्राइसेस चल रहे हैं। आज का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। सपोर्ट है आज का पच्चीस सौ सत्तर डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का छब्बीस सौ दस डॉलर का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव ही है, तो रखिएगा ख्याल। चलते हैं सिल्वर की तरफ। सिल्वर जो है ये जो लोज बनाए थे, अगर तीस डॉलर पचास सेंट ब्रीच हो जाता तो ज़रूर सिल्वर वीक जोन में चली जाती, यानी कि ये ये वाला लेवल। बट एक अच्छी रिकवरी सिल्वर ने दिखाई है, तीस साठ से लेके अब almost highest point of the day चल रही है। इनफैक्ट इकतीस तेरह का हाई जो है ये बस अभी ही बनाया है इसने, जब जब मैं वीडियो रिकॉर्ड करने बैठा तो। तो सिल्वर भी पॉजिटिव जोन में है, there is no doubt about that, because the support at thirty dollar fifty cent. Resistance है आज का इकतीस चालीस का, ट्रेंड इसका भी पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। दोनों major gold silver positive zone में ज़रूर हैं, बट थोड़ा सा ख्याल रखेंगे, थोड़े से स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ काम करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, बिकॉज मार्केट थोड़ी सी फ्रेजाइल ही लग रही है। आप देख सकते हो कि मूवमेंट बहुत ज़्यादा है, तो कुछ भी पोजीशन ले रहे हैं तो make sure you have a very strict stop loss. Crude oil पे आते हैं, ऑलमोस्ट सेवेंटी वन सिक्सटी के आसपास चला गया था। कल हमने सत्तर पचास का जो है रेजिस्टेंस दिया था, सत्तर पचास का रेजिस्टेंस था, उसके बाद तकरीबन एक डॉलर ऊपर हाइज बना चुका है। Obviously now it has entered in positive zone, there is no doubt about that. So let's have a support resistance updated. Support है आज का उनहत्तर डॉलर सत्तर सेंट का, रेजिस्टेंस है आज का बहत्तर डॉलर का।
ट्रेंड इसका पॉजिटिव हो गया है, बट 6970 ब्रीच होता है और उसके नीचे सस्टेन करता है Crude Oil, तो फिर अगेन वापस से वीक जोन में जा सकता है। ध्यान रखिएगा, वीकली एनालिसिस वाले वीडियो के लेवल्स याद रखिएगा, अभी भी वीकली चार्ट पे Crude Oil वीक जोन में ही है, तो थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। क्रिप्टोस पे चलते हैं, बिकॉज फॉरेक्स के लेवल तो कमेंट्री प्लस में आपको देखने को मिलेंगे नैस्डैक के साथ। ये है हमारे कल के लेवल, 63050 का हमारा कल का रेजिस्टेंस था, यानी कि यहाँ का। इसके ऊपर ऑलमोस्ट 800 डॉलर आ चुके हैं। सपोर्ट आज का चेंज हो चुका है ऑब्वियसली। आज का सपोर्ट है 60,400 डॉलर का, रेजिस्टेंस है 63,850 डॉलर। ट्रेंड इसका पॉजिटिव बरकरार है, जब तक सपोर्ट ब्रेक करके सस्टेन नहीं करेगा तब तक बिटकॉइन पॉजिटिव जोन में ही रहेगा। एथेरियम पे आ जाते हैं, 2460 का रेजिस्टेंस था, ऑलमोस्ट 2500 डॉलर का हाइस बना चुका है। आज का सपोर्ट है 2350 डॉलर का, रेजिस्टेंस है आज का 2516 डॉलर का। ट्रेंड फिलहाल इसका पॉजिटिव है, तो रखिएगा ख्याल। बाकी वीडियो आपको यूज़फुल लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो मेक श्योर आपने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दिया है। अब कल के वीकली एनालिसिस में मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।